हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका मेंटोर Arjun_Dua। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे business mathematics में 7.4 एक्सरसाइज। इसमें सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इसमें हमें करना क्या होगा। देखिए यहाँ पर practical application of Linear Programming problems. तो इसमें देखिए हमें करना क्या होगा, जैसे कि हमने पिछली एक्सरसाइज में किया था कि हमें हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव होता है, यानी कि मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करने के लिए कहा जाता है, और हमें सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स हमें वहाँ पे गिवन थे, लेकिन यहाँ पर हमें वो गिवन नहीं है। इस बार हमें यहाँ पर स्टेटमेंट दी जाएगी, उसको हमें समझकर पढ़कर और फिर हमें जो है अपने ऑब्जेक्टिव और वो बनाने होंगे कंस्ट्रेंट्स। तो देखिए किस तरह से बनेंगे। तो 7.4 एक्सरसाइज हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आप अपनी बुक में सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है। फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है, a company sells two different products A and B and makes a profit of 40 and 30 rupees per unit on the product A and B respectively. तो यहाँ से देखिए हमारे पास पहले क्या आया कि एक कंपनी है जो टू डिफरेंट प्रोडक्ट जो सेल करती है। प्रोडक्ट फर्स्ट है ए प्रोडक्ट और बी प्रोडक्ट, यानी कि फर्स्ट टू प्रोडक्ट्स हमारे पास ये हैं और उनका प्रॉफिट हमें बताया गया है 40 rupees per unit and 30 rupees per unit. इस तरह से देखिए फिर बताया गया है the two products are produced in a common production process which has a total capacity of 30,000 man hours. तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया कि दोनों जो प्रोडक्ट हैं वो एक ही प्रोसेस से प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि एक प्रोसेस, एक ही प्रोसेस से वो उनका काम चलता है, यानी कि उस पर मैक्सिमम आवर्स गिवन है हमें thirty thousand, thirty thousand hours हमें वहाँ पे गिवन है। और उसके बाद देखिए क्या है, it takes 3 hours to produce 1 unit of A and 1 hours to produce 1 unit of B. तो यहाँ से क्या रिजल्ट आया कि ए जो प्रोडक्ट है वो 3 आवर्स लेता है पर यूनिट बनने में और जो बी प्रोडक्ट है वो 1 आवर लेता है अपनी यूनिट बनने में। आगे बताया गया है the market has been surveyed and company officials feel that the maximum number of units of A that can be sold is 8,000 and maximum number of units of B is 12,000. Formulate the above problem as LPP and solve it graphically to find how many units of each product should be sold to maximize the profit. तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या रिजल्ट आया कि यहाँ पर दो प्रोडक्ट हैं, तो हमने पहले इस तरह से एक टेबल की फॉर्म में अपने को स्टेटमेंट को लिखना होगा। तो हमने यहाँ पर लिखा कि दो प्रोडक्ट हैं ए एंड बी, उन पे जो हमें प्रॉफिट बताया गया है 40 रुपीज़ एंड 30 रुपीज़, उसको लिखा हमने। यहाँ पे मैक्सिमम आवर्स बताए गए थे मैन आवर्स, वो थे 30,000। और ए के लिए हमें बताया गया है कि अगर ए की एक यूनिट बनाते हैं तो 3 घंटे लगेंगे, यानी कि 3 आवर्स। बी के लिए हमारे पास 1 आवर लगेगा एक यूनिट के लिए। तो यहाँ पे हम लेट कर कर चलेंगे। तो यहाँ पर हमने लेट किया सबसे पहले कि जो यूनिट्स प्रोड्यूस हो रही हैं ए प्रोडक्ट की, तो यहाँ पे हमने लिया let the number of units of A product X, तो हमने यहाँ पर उसको एक्स लिया है प्रोडक्ट ए को। इस तरह जो number of units product B है उसको हमने वाई लिया। और जैसे कि हम नॉर्मली पिछली हमने किया था, बताया था मैंने आपको कि यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्टिव जो होता है उसको हम जेड से लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्टिव है प्रॉफिट जो है मैक्सिमाइज करना है, तो हमने उसको जेड से लिया, टोटल प्रॉफिट को हमने जेड से डिनोट किया। तो यहाँ पे हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। देखिए अब जो प्रॉफिट है एक यूनिट बेचने पर फोर्टी रुपीज़ मिलती हैं एक ही, तो फोर्टी रुपीज़ देखिए फोर्टी रुपीज़ हमने लिए, किस किस पर मिलेंगे, ए प्रोडक्ट पर। प्रोडक्ट ए को हमने क्या लिया था, एक्स, तो यहाँ पर उसकी मल्टीप्लाई हो गई, यानी कि जितने भी यूनिट्स बनेंगे ए प्रोडक्ट के उसको हमने लिया एक्स, तो 40 से यहाँ पे मल्टीप्लाई हो गई। इस तरह से जो बी प्रोडक्ट है उसको हमने लिया था वाई और उस पर रुपीज़ मिलते हैं हमें एक के थर्टी रुपीज़, तो यहाँ पे हमने वाई यूनिट्स बनाई तो उससे मल्टीप्लाई हो गया, यानी कि हमारा ऑब्जेक्टिव आ जाएगा यहाँ पर forty x plus thirty y. तो यहाँ पे ये हमारा मैक्सिमाइज करना है, तो हमने इसको इस तरह से लिखा, जैसे कि हमने पिछली एक्सरसाइज में देखा था कि हमारे पास इस तरह से एलपीपी होती थी, उसको सोल्व करते थे। तो देखिए यहाँ पे किस तरह से हो रहा है, तो हमने जो है मैक्सिमाइज देखा कि हमारे पास ये है, प्रॉफिट करना था तो ये आ गया। सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स भी हमें गिवन होंगे, वो देखिए वो किस तरह से है कि हमारे पास जो पहला बताया गया है, देखिए यहाँ पर three hours and one hour बताया गया है ए के लिए और बी के लिए। तो ए को हमने लिया था एक्स, इसको लिया था वाई, तो इसको हमने मल्टीप्लाई करके लिखा थ्री एक्स, इस तरह से वन वाई। किस किस किससे ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर सकते। देखिए यहाँ पर थर्टी थाउजेंड हमें गिवन था, उससे ज़्यादा हम यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते, यानी कि उससे ज़्यादा हम उस पर टाइम नहीं लगा सकते। तो थ्री घंटे तो हमने उस पर लगाने थे अपने ए प्रोडक्ट पर, और इस तरह से वाई पर ए एक लगाना था। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरह से रिजल्ट बना कि वो मैक्सिमाइज नहीं होगा, यानी कि हमारे पास कंस्टेंट क्या आ जाएगा, three x plus y less than and equal to thirty thousand. तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट ये आ गया। सेकंड में हमें क्वेश्चन में ही बताया गया था कि आपको एट थाउजेंड से ज़्यादा यूनिट्स नहीं बनानी, यानी कि एट थाउजेंड से ज़्यादा आप उधर सोल्ड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा कि x जो है वो एट थाउजेंड से ज़्यादा नहीं है, यानी कि x less than eight thousand. इस तरह से जो y है उस वो भी हमें क्वेश्चन में गिवन है कि जो बी यूनिट्स होंगी वो भी हम बारह हज़ार से ज़्यादा सोल्ड नहीं कर सकते, यानी कि उसकी मैक्सिमम लिमिट वहाँ तक ही है कि हम उससे ज़्यादा सोल्ड सोल्ड नहीं कर सकते, यानी कि सेल उसको नहीं कर सकते। तो यहाँ पर हमने किया कि y less than equal to twelve thousand और x और y की यूनिट्स जो बनेंगी वो ज़ीरो से तो ज़्यादा होंगे। अगर प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है हमें, कुछ तो हम प्रोडक्ट करेंगे, यानी कि कुछ तो प्रोड्यूस हम करेंगे ही। तो यहाँ पर हमने लिखा x और y ज़ीरो से बड़े होंगे, यानी कि x and y greater than and equal to zero. तो ये देखिए इस तरह से हमने ये एल पी पी की फॉर्म में बनाया। तो यहाँ पे अब देखिए जैसे कि हमने थ्री पॉइंट थ्री एक्सेस में किया था, इस तरह से हमारे पास होता था, तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करने के लिए कहा जाता है वो हमारा क्या होता है, ऑब्जेक्टिव, एकदम सही बता रहे हैं। तो यहाँ पर हमने लिया the given objective function z is equal to forty x plus thirty y. फिर हमारे पास जो कंस्ट्रेंट्स गिवन थे उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, लीनियर इक्वेशंस बनाते हैं कॉरस्पॉन्डिंग, तो हमने वो की। तो फर्स्ट से आ जाएगा हमारे पास three x plus y equal to thirty thousand, second से आ जाएगा x equal to eight thousand, third से y is equal to twelve thousand और नेक्स्ट से हमारे पास x equal to zero, and y equal to zero. तो इस तरह से भी हम इसको लिख सकते हैं कि हमारे पास ये रिजल्ट रहेगा। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन में हम x को क्या करेंगे, ज़ीरो रखेंगे। ये हमने पिछले एक्सरसाइज में सीखा था, हमने अपनी तरफ से x में ज़ीरो रखा, यानी कि three into zero plus y is equal to thirty thousand. तो इसको हमने जब सॉल्व किया तो क्या रिजल्ट आएगा, y is equal to thirty thousand. तो हमने इसको लिख दिया इस तरह से, देखिए y is equal to thirty thousand. इस तरह से आपने फिर y में ज़ीरो रखना है। अगर आप y में ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ से ये थ्री इसके डिवाइड में हो जाएगा, जिससे यहाँ पर टेन थाउजेंड आ जाएगा x। तो यहाँ पर देखिए हमने वही किया, x की वैल्यू टेन थाउजेंड हो गई जब हमने y को ज़ीरो सब्सटीट्यूट किया था। इस तरह से देखिए उसके बाद हम क्या करते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट गिवन है x की वैल्यू एट थाउजेंड एंड y की वैल्यू ट्वेल्व थाउजेंड, तो उसको हमने लिख दिया एज it is. अब यहाँ पे हमने करना है इसको ग्राफ में प्लॉट। तो देखिए ग्राफ में हमने कितने का गैप लिया है। सबसे पहले आपने यहाँ पर गैप ही देखना होता है कि कितने का हमने गैप लेना है। तो यहाँ पर हमने लिया, देखिए पहले हमने ग्राफ किस तरह से बनाते हैं, एक वर्टिकल एक्सिस और एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक वर्टिकल लाइन लगाई थी इस तरह से और एक हॉरिजॉन्टल, यानी कि एक ये हो गई हमारी एक्स एक्सिस और ये हो गई हमारी वाई एक्सिस। तो इस तरह से हमने लिया और जहाँ पे ये दोनों मीट कर जाते हैं वो हमारा कौन सा पॉइंट होता है, ओरिजिन पॉइंट, और उसको हमने नेम दिया है ओ। तो देखिए यहाँ से क्या रिजल्ट होगा कि हमने गैप कितने का लिया, फाइव थाउजेंड का, यानी कि जो आप ग्राफ में बनाएंगे तो उसकी वन यूनिट जो आप लेंगे वो कितने के इक्वल लेंगे, one unit equal to five thousand. तो इस तरह से हमने लिया है। तो यहाँ पे हमारे पास देखिए क्या रिजल्ट होगा, हमने गैप क्या लिया, zero to five thousand, five to ten, ten to fifteen, इस तरह से हम करते गए। और इस तरह वाई में भी आपने करना है five to ten, ten to fifteen, fifteen to twenty, इस तरह से आपने इक्वल गैप लेना है। अब इसको प्लॉट कर लेते हैं, देखिए किस तरह से हो जाएंगे। अब इसको हम करते हैं प्लॉट। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास ग्राफ के लिए क्या पॉइंट्स गिवन है, कौन से कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं, एक्स की वैल्यू जीरो एंड वाई की वैल्यू थर्टी थाउजेंड। तो एक्स और वाई की वैल्यू जीरो तो ओरिजिन पे रहती है और वाई की वैल्यू थर्टी थाउजेंड है, यानी कि पॉजिटिव है तो ऊपर की तरफ मिलेगा वाई एक्सिस में। तो यहाँ पर हमने देखा कि ये रहा वो पॉइंट, तो हमने इस तरह से इसको डार्क कर लिया। उसके बाद ऐसे ही हमने x को लेना है टेन थाउजेंड, इसमें देखिए x को लिया हमने टेन थाउजेंड, वो ये रहा, y ज़ीरो है वो हाँ यहीं पे रहेगा हमारे पास, तो ये पॉइंट आ गया। उसके बाद हमने इस तरह से एक लाइन जो है इसमें से पास करनी है। स्केल की Help से आपने एकदम स्ट्रेट लाइन लगानी है, जैसे यहाँ पर मैंने पेंसिल से किया हुआ है, देखिए यहाँ पर आपने भी सेम वैसे ही लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर हम सेकंड देखते हैं कि x इक्वल टू हमें गिवन है एट थाउजेंड। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है अगर खाली x की वैल्यू आती है तो वो किसके पैरेलल जाती है, सही बता रहे हैं, y axis के ही पैरेलल जाती है। तो देखिए यहाँ पर आप फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड के देखेंगे बीच में तो आपको मिल जाएगी यहाँ पर वैल्यू हमें एट थाउजेंड। आप ग्राफ, ग्राफ में देखेंगे तो आप गैप के लिए देखेंगे तो टू का गैप लेंगे तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपकी एट थाउजेंड वैल्यू कहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो है इस तरह से किया कि एट थाउजेंड लगभग यहाँ पर होगा। इस तरह से y जो हमें गिवन है ट्वेल्व थाउजेंड, तो ट्वेल्व थाउजेंड पर आपने देखना है वाई एक्सिस में, तो वाई एक्सिस ऊपर की तरफ होगी, वो किसके पैरेलल बनेगा, एकदम सही बता रहे हैं, एक्स एक्सिस के पैरेलल बनेगा। तो हमने वो देखिए इस तरह से इसके पैरेलल बना दिया, 12,000 लगभग इस पॉइंट पर होगा, 10,000 से ऊपर और 15,000 से नीचे होगा, इसलिए हमने यहाँ पर ये पॉइंट किया। तो यहाँ पर देखिए हमने जो हमारे तीनों इक्वेशंस की लाइन जो है इस तरह से सब्स्टिट्यूट कर दी है, यानी कि इसको प्लॉट कर दिया है। अब इसमें ये चेक करना है कि कौन सी इक्वेशन ट्रू है या फिर फॉल्स है। जैसे कि हमने पिछले एक्सरसाइज में किया था, कैसे चेक करते हैं, एकदम आप सही बता रहे हैं। हम इसमें कंस्ट्रेंट्स में वैल्यू को करते हैं दोनों को ज़ीरो, जिससे हमारे पास स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स आएगी, उसके अकॉर्डिंग हमने करना होगा सोल्व। तो देखिए यहाँ पर एक्स और वाई एक साथ हमने ज़ीरो किया तो क्या रिजल्ट होगा, ज़ीरो लेस देन 30,000, तो ये सही है, ज़ीरो थर्टी थाउजेंड तो छोटा ही होता है, तो ये ट्रू हो गई। इस तरह नेक्स्ट एक्स एक less than and equal to 8,000, तो हमने यहाँ पर रखा ज़ीरो एक्स की जगह पर, तो zero less than and equal to 8,000, तो ज़ीरो छोटा ही होता है 8,000 से, तो हमने सही होगी, ज़ीरो छोटा है। इस तरह जब हम इसमें ज़ीरो सब्सटीट्यूट करेंगे तो 12,000 जो है हमारे पास बड़ा रहेगा किससे, ज़ीरो से, यानी कि ज़ीरो लेस देन 12,000। तो यहाँ पर हमारे पास तीनों ही क्या हो जाएंगे, ट्रू हो जाएंगे, यानी कि तीनों ही ओरिजिन की तरफ आएंगे। तो हमारे पास जो फर्स्ट इक्वेशन थी उसके अकॉर्डिंग हमने किया अंदर की तरफ इस तरह से शेड, या फिर आप एरो लेकर चल सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे कि सेकंड इक्वेशन पर देखेंगे जो है एक्स एक्सिस के लिए, वो हमारे पास 8,000 थी, वो भी ट्रू थी, तो वो भी अंदर आ जाएगी इस तरह से देखिए। उसके बाद हम क्या करते हैं, फिर हम इस तरह वाई एक्सिस में भी देखेंगे कि वो अंदर की तरफ आएगी, तो इस तरह कर दिया हमने। तो देखिए तीनों जो है हमारे पास कौन सी जगह पर आ गए, इस जगह पर, तो ये हमारा शेडेड रीजन बन जाएगा। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, कॉर्नर पॉइंट लेते हैं, तो एकदम सही बता रहे हैं, कॉर्नर पॉइंट हम कौन से लेंगे, जो शेडेड रीजन के हमारे पास बाउंड्री बनेगी। देखिए जैसे कि यहाँ पर हमारे पास इस तरह से बन रहा है, तो ये सभी पॉइंट्स आएंगे, यानी कि A B C D E, यानी कि हमारे पास ये 5 पॉइंट्स आ गए कॉर्नर पॉइंट्स। अब इनको हमने लेना है, तो अब ये कॉर्नर पॉइंट्स किस तरह से फाइंड करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है, हम यहाँ पर देखते हैं किसका इंटरसेक्शन हुआ है। देखिए यहाँ पर हम बता देंगे कि ए तो 0 0 है, इस तरह यहाँ पे भी हम बता देंगे कि बी की वैल्यू क्या है। बी की वैल्यू यहाँ पर हमारे पास ये पॉइंट था 12,000 वाई के लिए, तो हमने इसको लिखा 0 एंड 12,000, तो यहाँ पर हमारे पास ये आ गया। उसके बाद देखिए अब ये जो सी पॉइंट है ये किस तरह से होगा, ये क्योंकि नंबर लाइन पर नहीं है, अगर वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस पे होता है तो हम बता देते हैं कि ये क्या होगा, लेकिन अब ये क्या है बीच में है, तो इसको किस तरह से करेंगे। अब ये देखिए कौन सी लाइन का इंटरसेक्शन है, जैसे कि देखा हमने एक ये लाइन है और एक ये लाइन है, तो ये दोनों लाइन है कौन कौन सी इक्वेशन की, आपने पहले वो देखना है। तो ये हमारे पास थर्ड इक्वेशन के अकॉर्डिंग यानी कि वाई एक्सिस के लिए थी, यानी कि y is equal to 12,000 इसके लिए।
उसके बाद ये जो लाइन थी ये किसके लिए थी, फर्स्ट इक्वेशन जो हमें गिवन थी, first equation three x plus y is equal to thirty thousand. तो हमने क्या करना है, y की वैल्यू इधर सब्सटीट्यूट कर दें, यानी कि three x plus twelve thousand हमें गिवन था y equal to thirty thousand आप रखेंगे, इसको आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो तीस हज़ार में से बारह हज़ार करेंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास अठारह हज़ार। तो यहाँ पे हमने लिख दिया एटीन थाउजेंड और यहाँ पे x की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिवाइडेड बाय थ्री हो जाएगा एटीन थाउजेंड के, तो सॉल्व करा तो सिक्स थाउजेंड आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे हमारे पास जो सी पॉइंट आएगा वो क्या रहेगा, x की वैल्यू सिक्स थाउजेंड एंड y की वैल्यू ट्वेल्व थाउजेंड हमारे पास इसका रिजल्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने c को वही किया, c जो हमारे पास आया था सिक्स थाउजेंड एंड ट्वेल्व थाउजेंड, एक मैंने आपको बताया जीरो जीरो, बी भी मैंने आपको बताया जीरो एंड ट्वेल्व थाउजेंड। अब देखिए यहाँ पे जो डी पॉइंट है ये कौन सी कौन सी लाइन का जो हमारे पास इंटरसेक्शन है, एक तो फर्स्ट जो अभी हमने देखी थी थ्री एक्स वाली और एक एक्स एक्सिस। तो एक्स की वैल्यू तो हमें पता चल गई, एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या है, एक्स की वैल्यू यहाँ पर हमारे पास एट थाउजेंड है। आप एट थाउजेंड को यहाँ पर अब रखेंगे थ्री एक्स की जगह पर, यानी कि एक्स की जगह पर आपने इसको रखा तो यहाँ पर देखिए थ्री इंटू में एट थाउजेंड था तो एट थाउजेंड यहाँ पे हमने रख दिया इस तरह से, plus y is equal to thirty thousand, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फोर होगा, ट्वेंटी फोर को आप इस साइड लेकर आएंगे वो माइनस का हो जाएगा, तो थर्टी में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे, थर्टी थाउजेंड में से ट्वेंटी फोर थाउजेंड है, माइनस हो जाएगा तो कितना रह जाएगा सिक्स थाउजेंड। तो y की वैल्यू क्या आ गई सिक्स थाउजेंड। तो इस तरह से हमने देखिए सॉल्व किया, x की वैल्यू एट थाउजेंड, y की वैल्यू सिक्स थाउजेंड। इसी तरह से यहाँ पर हमारे पास ई पॉइंट तो नंबर लाइन पर यानी कि एक्स एक्सिस पर है, तो यहाँ पर हमें पता है y zero है और x की वैल्यू एट थाउजेंड है इस पॉइंट पर। तो यहाँ पर हमने इसको सॉल्व कर कर देखा इस तरह से। तो आपको हर एक पॉइंट को इस तरह से सॉल्व करना है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है, आपको इस तरह यहाँ पर लिखना भी है। इसके बाद आपको लिखना है, फिर आपने ये पॉइंट्स दिखाने हैं। उसके बाद ये हमने कॉर्नर पॉइंट्स के फिजिबल रीजन के कॉर्नर पॉइंट लिए, फिर उसको हमने किस में रखना होता है, एकदम सही बता रहे हैं z में, यानी कि जो मैक्सिमाइज या मिनिमाइज के लिए बताया जाए उसके अंदर आपने इसको सब्स्टिट्यूट करना है। तो A B C D E, तो ये हमने पांच पॉइंट हमारे कॉर्नर थे। अगर एफ भी होता तो उसको भी ले लेते, यानी कि हमने नाम नेम जो है कुछ भी दे सकते हैं, नाम कुछ भी हो सकता है, A B C D E F G कुछ भी आप रख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो यहाँ पर आपने मैचिंग नहीं लिखनी है, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास एक्स और वाई हम लेट कर चुके हैं, आपने यहाँ पर एक्स और वाई नहीं देना, ना ही जेड देना। जेड क्योंकि यहाँ पर हमने किसको दिया, मैक्सिमाइज करने या फिर मिनिमाइज, यानी कि ऑब्जेक्टिव को दिया, तो उनसे नेम अलग होने चाहिए, यानी कि एक्स वाई एंड जेड को छोड़कर बाकी आप कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद देखिए अब हम सोल्व करते हैं।
ज़ीरो ज़ीरो ए पॉइंट पे है तो हमने यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो सब्सटीट्यूट कर दिया, तो देखिए क्या रिजल्ट होगा, ज़ीरो बन जाएगा। उसके बाद हमने फिर जो है नेक्स्ट पॉइंट ज़ीरो एंड ट्वेल्व थाउजेंड है, तो एक्स की जगह पर हमने ज़ीरो सब्सटीट्यूट किया और वाई की जगह पर हमने क्या सब्सटीट्यूट करना होगा, ट्वेल्व थाउजेंड। सॉल्व करेंगे तो three lakh and sixty thousand हमारे पास रिजल्ट होगा। इसी तरह से फिर हम सी पॉइंट को सब्सटीट्यूट करेंगे, फिर डी को, इस तरह ई को। आपने इन सबको जो है जेड में सब्सटीट्यूट करना है, तो हमारे पास वैल्यूज आती जाएंगी। देखिए इस तरह से सिक्स लाख, फाइव लाख, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। जब आपको, जब आप इन पॉइंट्स को इसमें सब्सटीट्यूट कर देंगे, देखिए इनको हमने इस तरह से सब्सटीट्यूट किया, सॉल्व करेंगे, आपके पास ये वैल्यूज आ जाएंगी। अब देखना है हमें मैक्सिमाइज करने को कहा गया या मिनिमाइज करने को कहा गया, तो यहाँ पर हमें मैक्सिमाइज करने को कहा गया था, तो मैक्सिमाइज का हम लेंगे। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर जो आपको दिखे वो हमारा मैक्सिमाइज का हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर देखिए कौन सा है, सिक्स लाख, तो हमने उसको ले लिया, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी सिक्स लाख, और कौन से कौन से पॉइंट पर होगी उसको भी लेना है। यानी कि यहाँ पर हमारे पास क्या रिजल्ट होगा, जो जेड है उसकी वैल्यू तो है सिक्स लाख रुपीज़, यानी कि इसका टोटल प्रॉफिट यानी कि जो मैक्सिमाइज प्रॉफिट होगा वो क्या होगा सिक्स लाख रुपीज़। और कौन से पॉइंट्स यानी कि क्या हमने बनाया, ए प्रोडक्ट कितना बनाया और बी प्रोडक्ट कितना बनाया। एक्स को हमने लिया था ए प्रोडक्ट तो वहाँ पे सिक्स थाउजेंड, इस तरह वाई जो प्रोडक्ट था वो किसको लेकर चले थे हम बी को, तो यहाँ पर हमने ट्वेल्व थाउजेंड लिख दिया। तो यहाँ पे हमारे पास सी पॉइंट पर आए थे, तो पहले हमने देखा कि सी पॉइंट की वैल्यूज ये हैं तो हमने इसको लिखा। इसके बाद जैसे कि ये लाइन मैंने लिखी, इसके बाद आप यहाँ पर लिखेंगे अगले स्टेप में कि यहाँ पर जो प्रॉफिट होगा, मैक्सिमम प्रॉफिट होगा हमारा सिक्स लाख रुपीज़, ठीक है। इसके बाद आप लिखेंगे कि हमारे पास प्रोडक्ट ए के जो नंबर होंगे वो कितने होंगे, सिक्स थाउजेंड। इस तरह हमारे पास जो वाई होगा यानी कि जो बी है उसके कितने होंगे, ट्वेल्व थाउजेंड प्रोडक्ट्स बनेंगे। तो इस तरह से आपने सॉल्व कर कर लिखना है यहाँ पर कि हमारा प्रॉफिट इतना होगा six lakh rupees, product A हमने इतने बनाएंगे, प्रोडक्ट बी के प्रोडक्ट्स हम इतने बनाएंगे। तो आपको ये सब लिखना है। तो यहाँ पर हमने जो है इस तरह इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, आप अपनी बुक में देखिए सबसे पहले यहाँ पर स्टेटमेंट हमें गिवन है, A manufacturers plan to install some new machines in his workshop. Type A machine cost rupees 800 and occupies 3 square meters of floor space. इसी तरह नेक्स्ट गिवन है type B machine cost 1600 rupees and occupies 1 and 1 by 2 square meters of space. He can spend 20,000 altogether and the space available is 30 square meters. Type A turns out 10 components per hour, whereas B fifteen per hour. तो यहाँ पर देखिए इधर तक हमारे पास क्या रिजल्ट रहता है कि जो मैन्युफैक्चरर है वो उसके पास दो मशीन उसने खरीदना चाहते हैं, यानी कि वो अपने दुकान पर यानी कि अपने वर्कशॉप जहाँ पे भी काम करता है वहाँ पर उसको दो मशीन चाहिए, टाइप ए और टाइप बी। उसकी कॉस्ट हमें गिवन है, देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर मशीन हमें गिवन है, दो टाइप की हैं ए और बी, उनकी कॉस्ट हमें गिवन है। कॉस्ट कितनी कितनी है, eight hundred rupees type A के लिए है, टाइप बी के लिए सिक्स रुपीज़ है। और उसके बाद यहाँ पर स्पेस भी, यानी कि स्पेस भी हमें गिवन है, उसको भी लिख लिया हमने। देखिए यहाँ पर स्पेस गिवन है थ्री स्क्वायर मीटर्स और यहाँ पर हमारे पास one and one by two given था, यानी कि यहाँ पर हमारे पास इसको हम क्या करते हैं, सोल्व करते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन की तरह, जैसे कि हमने सोल्व करना आता है। यहाँ पर मल्टीप्लाई और यहाँ पे प्लस हो जाता है, यानी कि टू की मल्टीप्लाई वन से फिर प्लस कर देंगे वन, तो यहाँ पर हमारे पास three by two square metre result रहेगा, उसको लिखा। इस तरह से अब देखिए हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है और बुक में देखिए, trade restrictions compel him to have at at least three machines of type A and four machines of type B. How many machines of each type should be installed to achieve maximum output? तो यहाँ से क्या रिजल्ट निकलता है कि उसको कम से कम, यानी कि एटलीस्ट बोला है, एटलीस्ट का मतलब कम से कम, यानी कि उसने तो उसको कम से कम रखनी है, उसके ज़्यादा चाहे रख ले। तो यहाँ पर हमारे पास वो भी गिवन है, यानी कि कम से कम उसने ए मशीन जो है, ए टाइप की मशीन थ्री रखनी है और टाइप बी वाली फोर रखनी रखनी है, वो हमें गिवन है। और इस तरह से हमारे पास ये भी गिवन था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर सकता है, यानी कि जो उसकी कॉस्ट थी एट हंड्रेड एंड सिक्सटीन हंड्रेड, उसके साथ में ही हम लिखेंगे कि मैक्सिमम एबिलिटी हमारे पास कितनी है रुपीज़ में, ट्वेंटी थाउजेंड। और स्पेस भी हमें गिवन है कि मैक्सिमम आप इतना ही स्पेस ले सकते हैं, यानी कि थर्टी स्क्वायर मीटर, तो हमने उसको भी लिया, ये हमें क्वेश्चन में सब गिवन है। और आउटपुट भी हमें गिवन है कि यहाँ पर आउटपुट हमारे पास है टेन यूनिट्स एंड फिफ्टीन यूनिट्स। यहाँ पर हमें गिवन था type A turns out ten components per hour whereas type B fifteen per hour, यानी कि एक एक घंटे में आउटपुट हमारे पास ए टाइप देती है, टाइप ए की machine ten units and B type की मशीन है फिफ्टीन यूनिट्स। तो यहाँ पर इस तरह से हमारे पास ये टेबल की फॉर्म में पहले इसको रिप्रेजेंट करेंगे, इसके बाद हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या रिजल्ट रहेगा। तो यहाँ पर हम फिर से लेट करेंगे, जैसे कि पिछले एक सम में किया था हमने, सेम वैसे ही यहाँ पर हमने लेट किया कि टाइप ए की जो मशीन है, यानी कि number of machines of type A X, तो यहाँ पर हमने उसको लिया एक्स, यानी कि जितने भी हमने मशीन ली टाइप ए की उसको हमने ले रहे हैं एक्स यूनिट्स एक्स। और इस तरह से जो number of machines of type B होंगी, यानी कि जो टाइप बी की जितनी भी हमने मशीन खरीदी होगी उसको हमने नेम दे दिया वाई।
और टोटल आउटपुट जो हमें कहा जाएगा मैक्सिमम करना है आउटपुट, मिनिमम करना है कॉस्ट, हमने उसी को लेना है। तो हमने यहाँ पर देखा कि आउटपुट हमें क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है, तो हमने टोटल आउटपुट को Z लिया, टोटल आउटपुट को हमने Z ले लिया, यानी कि 10 की मल्टीप्लाई किससे हो जाएगी, यानी कि एक यूनिट, यानी कि अगर हम देखें अगर एक मशीन हमने ली तो उससे हमें 10 यूनिट्स मिलती है। इस तरह हमने 2 यूनिट्स ली तो 20 हमें मिलेगी यूनिट्स, अगर दो मशीन ली हैं तो 20 मिलेगी। तो हमने टोटल करने के लिए क्या किया कि हमने जितनी भी मशीन खरीदी होगी टाइप ए की उसको हमने 10 से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि टेन एक्स। इसी तरह से ऐसे ही हमने वाई के लिए किया, यानी कि हमारे पास एक टाइप बी की मशीन अगर है तो 15 यूनिट्स मिलती है, अगर दो हो जाएंगी तो 30 हो जाएगा, 4, इस तरह से हमारे पास बढ़ते जाएंगे। तो हमने क्या किया कि हमारे पास जितनी भी हमने मशीन खरीदी होगी, जैसे कि हमने यहाँ पर माने कि उसको हमने वाई, तो हमने अगर वाई मशीन खरीदी तो उसका हमें आउटपुट कितना मिलेगा, इंटू हो जाएगा, यानी कि 15, अगर 1 से हमें एक, एक मशीन से हमें 15 मिलता है तो यहाँ से हमारे पास वाई के लिए कितना मिल जाएगा, फिफ्टीन वाई। तो हमने इसीलिए यहाँ पर इसको लिखा फिफ्टीन वाई। तो इस तरह से हमने इसको किया, मैक्सिमाइज करना है तो मैक्सिमाइज लिखा, अगर मिनिमाइज कहा जाएगा तो मिनिमाइज लिखना है। इसी के अकॉर्डिंग हमारे पास देखिए कॉस्ट के अकॉर्डिंग एक हमारे पास बन जाती है कि हमने टाइप ए को क्या लिया था एक्स, तो x plus Y is equal to twenty thousand, इस तरह से लेकर चलेंगे, यानी कि एट हंड्रेड एक्स कंस्ट्रेंट्स बनेंगे हमारे पास ये eight hundred X plus sixteen hundred Y less than, अभी लेस देन क्यों लगेगा वो भी बताएंगे, less than and equal to twenty thousand. तो ये देखिए ये किस तरह से बनेगा कि हमारे पास कॉस्ट गिवन थी, एक मशीन खरीदेंगे तो 800 लगेंगे, दो खरीदेंगे तो 1600, तो इस तरह से बढ़ता जाएगा। तो हमने यहाँ पर कितनी मशीन खरीदी हैं, एक ही एक्स, तो यहाँ पर 800 इंटू एक्स हो गया। इसी तरह से हमने वाई जो लिया किसको लिया था, टाइप बी को, यानी कि हमने जो मशीन खरीदी बी टाइप वाली वो कितनी खरीदी है, वाई। तो यहाँ पर एक के लिए 1600 है तो वाई के लिए कितना हो जाएगा, 1600 को मल्टीप्लाई कर देंगे वाई से, तो 1600 इंटू वाई हो जाएगा। अब लेस देन, लेस देन क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर हमें मैक्सिमम एबिलिटी गिवन थी कि आप बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा आप स्पेंड नहीं कर सकते, इसलिए हमने इसको यहाँ पर लिया है लेस देन ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। इस तरह से नेक्स्ट भी हमें इसमें ही गिवन है कि यहाँ पर आपके पास स्पेस के अकॉर्डिंग गिवन है कि स्पेस आप कितना ले सकते हैं। तो स्पेस देखिए यहाँ पर थ्री एक्स, यानी कि एक मशीन के लिए हमारे पास थ्री स्क्वायर मीटर था, तो दो के लिए इस तरह तीन के लिए, तो हमने एक्स खरीदी है मशीन तो थ्री एक्स हो जाएगा। इसी तरह से हमने थ्री बाई टू वाई किया लेस देन थर्टी, यानी कि लेस देन थर्टी हो जाएगा, यानी कि इससे ज़्यादा हमारे पास स्पेस नहीं है, तो इससे ज़्यादा हमने नहीं लेनी। और यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में गिवन था जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आप कम से कम, कम से कम कितनी मशीन लेनी है आपको, ए की और बी की, तो ए की हमें लेनी है कम से कम थ्री, तो इसीलिए किया हमने कि x ग्रेटर होगा थ्री से, यानी कि x को हमें लेने हैं ज़्यादा, थ्री से ज़्यादा लेने हैं, तो हमने x को ग्रेटर किया। इस तरह हमने जो b मशीन थी उसको हमने फोर से ज़्यादा लेना था, इसलिए हमने y greater than equal to four लिया, यानी कि फोर तो कम से कम लेना है, फोर तो होगा ही होगा, फोर प्लस फाइव या फिर कितने भी हमारे पास हो सकते हैं, फोर से प्लस होने चाहिए, फोर फाइव सिक्स, वो हम अभी हम फाइंड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर एलपीपी तैयार हो गई। जब आपके पास एलपीपी तैयार हो जाए तब आपने उसको सोल्व करना है, जैसे कि हमने पहले सॉल्व किया था। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जब ये हो जाए, इसके बाद आपने एक पॉइंट इसमें ज़रूर ऐड करना है कंस्ट्रेंट्स में, जो हमने 3.2 एक्सरसाइज में सीखा था। वो क्या था कि x बड़ा होगा ज़ीरो से और y भी बड़ा होगा ज़ीरो से, ये हमने सीखा था। लेकिन यहाँ पर हमने इसको क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पर हमने लिया कि x जो है थ्री से बड़ा है और फोर से बड़ा है, इसीलिए हमने इसको नहीं लिया। इस तरह से अगर आपके पास गिवन हो कि आपको इतना कम से कम लेना है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं लिखना। तो इस तरह से हमारे पास ये थ्री कंस्ट्रेंट्स आ गए। अब इनको हमने सोल्व करना है। तो सबसे पहले जो ऑब्जेक्टिव होगा हमें गिवन उसको लिखेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन गिवन है टेन एक्स प्लस फिफ्टीन वाई, जो हमें अभी ने फाइंड किया था। देखिए यहाँ पर अभी हमने ये निकाला था टेन एक्स प्लस फिफ्टीन वाई, तो उसको लिखा हमने यहाँ पर ऑब्जेक्टिव फंक्शन। इस तरह जो कोरस्पॉन्डिंग लीनियर इक्वेशन बनेगी अब वो देखिए, फर्स्ट से हमारे पास आ जाएगा x plus two y is equal to twenty five. तो ये अब देखिए किस तरह से आएगा x plus y is equal to twenty five. तो यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या है, एट हंड्रेड है तो दो ज़ीरो हमने यहाँ से कम की, इस तरह सिक्सटीन हंड्रेड है दो ज़ीरो यहाँ से कम की, इस तरह यहाँ से अगर आप कम करें तो यहाँ पर हमारे पास देखिए क्या हो जाएगा टू हंड्रेड। तो यहाँ पे लिखिए अब eight x plus sixteen y less than and equal to two hundred हो गया अब ये। तो यहाँ पर देखिए अब आप इसमें से क्या कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए हमने क्या किया है, यहाँ पर एट नहीं है, यानी कि हमने यहाँ से एट कॉमन लिया। तो यहाँ पर भी आप एट कॉमन लेंगे तो यहाँ से एट गायब हो जाएगा, यानी कि आप इन सब के डिवाइड में क्या करेंगे, एट करेंगे। तो आपने इसको सोल्व किया एट एक्स अपॉन में एट, तो वो एक्स हो जाएगा। इस तरह यहाँ पे एट करेंगे तो यहाँ पर कट कर टू हो जाएगा। इस तरह यहाँ पर एट करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास टू हंड्रेड देखेंगे तो कितने पर आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव पर आ जाएगा, यानी कि अगर आप इसको डिवाइड करेंगे आपके पास ट्वेंटी फाइव रिजल्ट हो जाएगा। फिर हमने इसको सोल्व कर कर यहाँ पर देखिए इस तरह से लिखा x plus two y equal to twenty five. तो आप इसको जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको शॉर्ट कर कर दिखाया, यानी कि इसको हमने सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आए। अगर आप नहीं लाना चाहते तो आप ना भी लाएं तो आपका रिजल्ट उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा, बस आपको ग्राफ जो है थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा क्योंकि उसमें नंबर्स हमारे पास काफ़ी बड़े बड़े नंबर आ जाएंगे, इसलिए हमने इसको जो है शॉर्ट करने की कोशिश की। इस तरह यहाँ पर x equal to three and y equal to four भी लिखेंगे, x equal to three and y equal to four. अब देखिए यहाँ पर जो हमारे पास फोर्थ नंबर पर इक्वेशन आई, यानी कि ये जो हमारे पास ये बनी थी इक्वेशन, इसको हमने सोल्व कर कर लिखा है, यानी कि जो अपॉन में टू है पहले आप इसका एलसीएम लेंगे, यानी कि हमने एलसीएम लिया तो यहाँ पर टू यहाँ सिक्स हो जाएगा।
यहाँ पर हमारे पास सिक्स हो जाएगा और अपॉन में पूरे के टू हो जाएगा और ये टू इक्वल के साइड यानी कि लेस देन के साइड आकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा सिक्सटी बन जाएगा। तो हमने वही तो लिखा यहाँ पर six x plus three y equal to sixty. अब देखिए यहाँ पर हमने इक्वेशन नंबर चेंज कर दिया। पहले हमारे पास लगातार देखें अगर इस प्रोसेस में तो हमारे पास फर्स्ट ये बननी थी, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, लेकिन इसको हम आगे पीछे लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हमें जो है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारे पास जो है इस तरह से बन जाएगा कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम समझेंगे तो हम अपनी तरफ से ही लिखेंगे कि हमारे पास फर्स्ट ये है, सेकंड ये है, नंबर आगे पीछे हम लिख सकते हैं इक्वेशन के। तो यहाँ पर हमारे पास ये फोर इक्वेशंस आ गई। अब इनके अकॉर्डिंग हमने जो है सोल्व करना है। तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन में अगर हमने x को ज़ीरो लिया, इसको ज़ीरो ले लिया, क्या रिजल्ट रहेगा, टू इसके अपॉन में जाएगा, यानी कि twenty five upon two twelve point five हो जाएगा जब हमने x को ज़ीरो लिया था तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव देखिए ये रहा। अब हम y को ज़ीरो लेंगे तो y को हमने ज़ीरो लिया तो x की वैल्यू क्या आ गई ट्वेंटी फाइव, तो x की वैल्यू ट्वेंटी फाइव जब हमने y को ज़ीरो सब्सटीट्यूट किया तो आप कोई भी नंबर सब्सटीट्यूट कर सकते हैं ज़ीरो वन टू थ्री जो आपको अच्छा लगे। तो यहाँ पर x और y को मैंने ज़ीरो लिया। इस तरह नेक्स्ट में हमने क्या किया, देखिए नेक्स्ट में भी हमने वही किया, x को ज़ीरो लिया यानी कि इसको हमने ज़ीरो किया तो थ्री इसके अपॉन में जाएगा तो सिक्सटी अपॉन थ्री ट्वेंटी होगा, सिक्सटी अपॉन थ्री डिवाइड करके सोल्व करेंगे ट्वेंटी। तो इस तरह से हमने किया तो यहाँ पर रिजल्ट हमारे पास ज़ीरो और ट्वेंटी आया। इस तरह हमने y को ज़ीरो लिया तो x ten आ गया। अब y को हमने क्या किया है, ज़ीरो लिया तो यहाँ पर सिक्स इसके अपॉन में जाएगा यानी कि सिक्सटी अपॉन सिक्स, तो क्या रिजल्ट टेन। तो इस तरह से आपने सॉल्व कर कर देखना तो आपके पास टेन आ जाएगा। उसके बाद x और y की हमें वैल्यू अलग से गिवन है, x equal to three and y equal to, तो इनको अब हम ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास किस तरह से बन जाएगा। तो सबसे पहले एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे। तो यहाँ पर वर्टिकल और ये हॉरिजॉन्टल जहाँ इंटरसेक्ट हो गई वो हमारा ओरिजिन, ये हमें पता है। और इस पे नंबर हमने गैप कितने का लेना है अब वो भी मैटर करता है। तो यहाँ पर हमने गैप लिया है फाइव यूनिट का, यानी कि जो वन बॉक्स होगा आपके ग्राफ का उसको हमने लिया है फाइव के इक्वल। तो यहाँ पर हमने लिया gap zero to five, five to ten, ten to fifteen x axis में। इस तरह माइनस में भी आपको लेना है और हमें वाई एक्सिस में भी इतना ही गैप लेना है। जितना यहाँ पर गैप होगा यानी कि इधर फाइव का गैप है तो आपको इधर भी फाइव का गैप ही लेना होगा। तो हमने भी यहाँ पर फाइव का ही लिया, zero to five, five to ten, ten to fifteen, fifteen to twenty, twenty to twenty five. देखिए फाइव फाइव का गैप है। अब इसको हम जो है नंबर प्लॉट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले रिजल्ट है x की वैल्यू 25 एंड y की वैल्यू 0, तो दोनों वैल्यू 0 हमारे पास ओरिजिन पे होंगी। X की वैल्यू कितनी है 25, तो राइट हैंड साइड पर देखेंगे पॉजिटिव वैल्यू है तो राइट हैंड साइड पर मिलेगी वैल्यू। फाइव फाइव का गैप है तो फिफ्थ नंबर पर हमारे पास 25 हो जाएगा, यानी कि ये हमारे पास ये पॉइंट आ जाएगा। तो इसको आपने डार्क कर लेना है इस तरह से थोड़ा सा। उसके बाद हमारे पास वैल्यू है x की ज़ीरो, y की 12.5, तो x की वैल्यू ज़ीरो ओरिजिन पर Y की वैल्यू 12.5। अब 12.5 ग्राफ में देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर हमने क्या किया, पहले यहाँ पर देखा कि इनके मिडल में बनेगा, एकदम इनके मिडल में बनेगा, तो हमने इस तरह से पॉइंट कर दिया, तो ये हमारे पास ये वाला पॉइंट आ गया। अब दो पॉइंट बन चुके हमारे पास, कम से कम दो पॉइंट तो होने ही चाहिए ग्राफ बनाने के लिए। तो यहाँ पर ये पॉइंट है, यहाँ पर ये पॉइंट है, तो इस तरह से आपको एक लाइन जो है इनमें से पास करनी होगी स्केल की Help से, स्ट्रेट लाइन पास करनी है। जैसे कि यहाँ पर मैंने पेंसिल से किया हुआ था, देखिए यहाँ पर मैंने स्केल की Help से पेंसिल से किया हुआ था, आपको भी वैसे ही करना है। तो ये लाइन आ जाएगी। उसके बाद सेकंड इक्वेशन देखिए, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू ट्वेंटी, x की वैल्यू जीरो यहीं पे होगी ओरिजिन पर, y की वैल्यू ट्वेंटी है, यानी कि पॉजिटिव ऊपर की तरफ मिलेगा y, ट्वेंटी, तो ये रहा वो पॉइंट। तो इस तरह से हमने इसको थोड़ा सा डार्क किया। इसी तरह x हमारे पास टेन है और y zero है, x जो हमारे पास कहाँ बनेगा टेन, यहाँ पर, y zero इधर बने रहेगा। तो यहाँ पर इस तरह से देखिए ये दो पॉइंट आ गए, फर्स्ट पॉइंट ये, सेकंड पॉइंट ये। तो इस तरह से एकदम आपने एक लाइन पास करनी है स्केल की Help से। इक्वेशन के नेम साथ साथ लिखते रहना, जैसे कि देखिए यहाँ पर मैंने लिखे हैं, आपने भी इसको लिखना है। इनके कोऑर्डिनेट्स यानी कि जो twenty five zero zero twelve point five five है, आपने उस पॉइंट पर जगह पर लिखना भी है कि आपके पास कौन कौन सी ये पॉइंट्स हैं। तो आपको आसानी से पता लग जाएगा कि आपके पास कौन सी इक्वेशन की ये कौन सी लाइन है। तो यहाँ पर हमारे पास दो लाइंस आ चुकी हैं। फर्स्ट हमारे पास बनी थी ये वाली लाइन, सेकंड, अब थर्ड और फोर्थ कौन कौन सी बनेगी वो देखिए। यहाँ पर x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू फोर। तो यहाँ पर आ जाइए, x की वैल्यू थ्री किसके पैरेलल होगी, एकदम सही बता रहे हैं, y के पैरेलल होगी। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से हमने किया, y के पैरेलल हमने ड्रॉ कर दी, थ्री है यहाँ पर हमारे पास, तो यहाँ पर हमने कोऑर्डिनेट का नेम लिख दिया थ्री एंड जीरो। इस तरह y की वैल्यू फोर है, तो यहाँ पर इस तरह से हमने x के पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दी। तो यहाँ पर हमारे पास सभी इक्वेशंस की लाइन ड्रॉ हो चुकी हैं। अब इनको हमने ये चेक करना है कि कौन सा शेड करना है और कौन सा एरिया शेड नहीं करना है, यानी कि फिजिबल एरिया ढूंढेंगे अब हम। तो यहाँ पर सभी स्टेटमेंट्स में अब आप यानी कि कंस्ट्रेंट्स में जीरो जीरो सब्सटीट्यूट करें। तो यहाँ पर देखिए अब हम यहाँ पर जीरो जीरो सब्सटीट्यूट करते तो क्या रिजल्ट रहता है, यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा, eight hundred into zero zero, sixteen hundred zero zero, zero less than किससे ट्वेंटी थाउजेंड, सही है, ट्वेंटी थाउजेंड तो छोटा ही है, तो ये ट्रू हो गई। इस तरह नेक्स्ट क्या हो जाएगी, जीरो ग्रेटर देन थ्री, अब जीरो थ्री से बड़ा हो सकता है नहीं, तो ये फॉल्स हो जाएगी। इस तरह y ग्रेटर देन फोर, यहाँ पर हमने y की जगह जीरो रखा तो जीरो ग्रेटर देन फोर, तो जीरो बड़ा होता है फोर से, नहीं, तो ये भी फॉल्स हो जाएगी। इसी तरह हमने यहाँ पर जीरो रखा, यहाँ पर जीरो रखा, तो ये दोनों जीरो हो गए, zero less than thirty, zero less than thirty, तो क्या होगा ट्रू, जीरो थर्टी से तो छोटा ही होता है। तो हमारे पास फर्स्ट एंड सेकंड देखें, यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड तो दोनों ट्रू हैं, यानी कि दोनों ओरिजिन की तरफ आएंगी, बाकी दोनों जो रह गई वो ओरिजिन से दूर जाएंगी। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए फर्स्ट एंड सेकंड, फर्स्ट हमारे पास ये थी, सेकंड ये थी, तो इन दोनों के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, अंदर की तरफ आएंगे यानी कि ओरिजिन की तरफ। फर्स्ट के अकॉर्डिंग इस तरह से शेड होगा या आप एरो लगा सकते हैं। सेकंड के अकॉर्डिंग हमारे पास इस तरह से बनेगा देखिए, और थर्ड और फोर्थ के अकॉर्डिंग देखेंगे तो थर्ड हमारे पास देखिए ओरिजिन से दूर जाएगी, यानी कि x इक्वल टू थ्री है वो ओरिजिन से, वो ओरिजिन से दूर जाएगी तो ये एरिया आ जाएगा। इसी तरह हमारे पास y के लिए भी क्या है, ओरिजिन से दूर है, यानी कि फोर से हम दूर जाएंगे ऊपर की तरफ होगा। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास जो शेडेड रीजन बनेगा, कॉमन एरिया बनेगा, वो हमारे पास ये बन जाएगा। तो देखिए ये हमारा शेडेड रीजन आ जाएगा। तो इसको आप एरो लेकर भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर एरो लिए थे तो आप एरो भी इस पर ले सकते हैं, यानी कि फर्स्ट के अकॉर्डिंग हमें अंदर आना था तो हमने फर्स्ट के लिए ये एरो किया, सेकंड के लिए भी अंदर है तो हमने ये एरो किया, थर्ड और फोर्थ हमारे पास ओरिजिन से दूर है, थर्ड के अकॉर्डिंग हम बाहर जाएंगे, फोर्थ के अकॉर्डिंग ऊपर। तो देखिए इस तरह से ये शेडेड रीजन हो जाएगा। आप एरो लेकर भी देख सकते हैं कि आपके पास कौन सा शेडेड रीजन आएगा। फिर आपने उनसे उसके कॉर्नर्स लेने हैं, तो हमने ए बी सी डी ये कॉर्नर ले लिए, नेम आगे पीछे हो सकते हैं। देखिए A B C and D हो गए। अब इनको हमने फाइंड करना है। देखिए यहाँ पर हमारे पास कोई भी नंबर लाइन पर नहीं है, यानी कि कोई भी एक्सिस पर नहीं है। तो इनमें हम क्या चेक करते हैं कि इनके कॉमन पॉइंट क्या है, यानी कि कॉमन इंटरसेक्शन देखेंगे। यानी कि ये देखिए कौन सी लाइन के इंटरसेक्ट हो रहा है। एक तो x इक्वल टू थ्री है और एक हमारे पास ये कौन सी है, यहाँ पर फर्स्ट लाइन, यानी कि फर्स्ट इक्वेशन की लाइन हमारे पास ये थी, तो इसको लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन की लाइन है x प्लस, देखिए यहाँ पर x plus two y equal to twenty five. तो आपने इसमें x की वैल्यू रखनी है थ्री, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास x क्या था, ये वाली लाइन जो थी थ्री की थी, तो इसमें हमने रखा थ्री, थ्री इधर आकर माइनस होगा ट्वेंटी टू हो जाएगा, और ये टू इसके अपॉन में आएगा तो इलेवन, यानी कि थ्री एंड इलेवन के लिए हमारे पास ए पॉइंट आ गया। तो देखिए थ्री एंड इलेवन हमारे पास ए पॉइंट आ गया। इस तरह आपने बी भी फाइंड करना है, सी एंड डी। तो यहाँ पर देखिए बी हमारे पास कौन सी दो लाइन का इंटरसेक्ट हो रहा है, एक फर्स्ट एंड सेकंड। तो आपने इन दोनों को सोल्व करना है। पहले दोनों इक्वेशंस को आप कोई भी मेथड से सोल्व कर सकते हैं, एलिमिनेशन लगाइए, सब्स्टिट्यूशन लगाइए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाइए, जो आपको आसान लगे। सब्स्टिट्यूशन में क्या करते हैं, एक वैल्यू हम रखते हैं, बाकियों को इस साइड पर ले आएंगे, ठीक है। उसके बाद हमने उसको किसी भी इक्वेशन में फर्स्ट या फिर सेकंड में सब्स्टिट्यूट करना है। इसी तरह अगर हम एलिमिनेशन लगाते हैं तो कोई भी इन दोनों में से वेरिएबल्स में से एक को सेम करना है, तो आप मल्टीप्लाई कर कर सेम कर कर सॉल्व करेंगे। आपके पास यहाँ पर B C and D point आ जाएंगे।
फाइव टेन, यानी कि x की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू टेन, इस तरह eight and four, three and four. तो यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट रहेगा। उसके बाद आपने इसको सब्सटीट्यूट करना होता है z में। तो यहाँ पर हमारे पास z गिवन है ten x plus fifteen y, तो यहाँ पर हमने A point, B point, C and D point को यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है। यानी कि पहले पॉइंट के अकॉर्डिंग हमारे पास x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू इलेवन यहाँ पर सब्सटीट्यूट होगी। आप इसको सोल्व करेंगे तो रिजल्ट वन नाइन्टी फाइव आएगा। इस तरह हमने सेकंड पॉइंट के अकॉर्डिंग फाइव और टेन एक्स एंड वाई की जगह पर रखा, एक्स की जगह पर फाइव, वाई की जगह पर टेन, सोल्व करेंगे टू हंड्रेड वैल्यू आ जाएगी। इस तरह सी और डी हमने इसमें सब्सटीट्यूट करना है, एट फोर एंड थ्री फोर हमने इसमें सब्सटीट्यूट किया तो वैल्यू वन फोर्टी एंड नाइन्टी आ गई। तो हमें इसमें जो कहा गया है उसके अकॉर्डिंग हमने इसमें से वैल्यू सिलेक्ट करनी है। मैक्सिमाइज कहा गया है तो सबसे बड़ी वैल्यू ले लेंगे, मिनिमाइज कहा गया तो सबसे छोटी वैल्यू ले लेंगे। तो यहाँ पर हमें मैक्सिमाइज करने को कहा गया था तो यहाँ पर सबसे बड़ी वैल्यू टू हंड्रेड आ गई। तो यहाँ पर हमें क्या करने को कहा गया था कि मैक्सिमम आउटपुट, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि z की वैल्यू तो जैसे कि हम नॉर्मली करते हैं सेम वैसे कर देंगे। Z की वैल्यू हमारे पास 200 है और ये 5 और 10 पॉइंट पर आई है, जो B पॉइंट है उस पर आई। तो यहाँ पर अब हम लिखेंगे कि जो number of machine of type A थी वो कितने खरीदेंगे हम 5, और जो टाइप बी की मशीन होंगी वो हम खरीदेंगे 10। यानी कि अगर हम टाइप ए की मशीन खरीदते हैं 5, टाइप बी की खरीदते हैं हम 10, यानी कि जब हमने इन दोनों का कम्बिनेशन किया तो सबसे ज़्यादा आउटपुट हमें मिला 200 यूनिट्स का। तो यहाँ पर आप लिखेंगे इस तरह से, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा कि नंबर ऑफ मशीन्स हमें चाहिए होंगी टाइप ए की 5, टाइप बी की 10, टोटल मशीन्स 15 हो जाएंगी। और यहाँ पर आप ये लाइन भी लिख सकते हैं कि मैक्सिमम आउटपुट हमारे पास रहेगा 200 यूनिट का, तो आप उसको लिख दीजिए इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर हमने जो है हमने यहाँ पर दो क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। अगर आपको Video अच्छी लगे Video को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको business mathematics से रिलेटेड नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। बाकी के नेक्स्ट सम हम अगली Video में करेंगे।